गुड मॉर्निंग जी बहुत स्वागत है आप सभी का आपके साथ मैं हूँ अन्जूली मुदकल पंजाब कोंगर्स की अंतर कलेकों खत्म करने के लिए बनाई गई तीन सदस्य कमेटी की बैठक में पंजाब के सीएम अमरिंदर सिंग आज शामिल होंगे इस तोरां सीएम अमरिंदर सिंग कमेटी के सामने अपना पक्ष रखेंगे जानकारी की मताबिक सीएम अमरिंदर सिंग राहूल गांधी से वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरीए बात कर सकते हैं आज मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंग तीन सदस्ये कमेटी के सामने पेश होंगे वीडियो कॉन्फरेंसिंग जरीए राहूल गांधी से बातशीत हो सकती है मुख्यमंत्री कॉंग्रिस की अंतर कले पर पंजाब में सियासत तेज है बीजेपी महासचेप तरुन्चुक का कहना है कि कॉंग्रिस दो फार हो चुकी है सीम कैप्टन बहुमत हो चुके हैं और इसलिए राज़िपाल को विधान सभा का सत्रुबला कर कैप्टन अमरिंदर सिंग से बहुमत साबित कराना चाहिए तो राजकुमार वेरका बीजेपी के इसमांग को बेतुका बता रहे हैं और कॉंग्रिस की एक जुटता का दावा करते नज़रा रहे हैं पंजाब दी कैप्टन अमरिंदर सिंग दी सरकार पूरी तरह केल चुकी है विधायकदाल दो फार हो चुका है मेरी पंजाब दे गुवर्णर साब के बेंति है कि विधान सबादा सत्र बुलान और कैप्टन अमरिंदर सिंग उस विधान सबादे सत्र विश्वास मत साबद करन और पूर्फ किंद्री मंत्री हरसमृत कौर बादल ने पंजाब के मुखे मंत्री पर निशाना साथ ते हुए ट्वीट किया उन्होंने लिखा कि सीम अमरिंदर सिंग अपनी कुर्सी बचाने के लिए दिल्ली में है मैं तरंतारण में एक युवा किशोरी के साथ गैंग रेप किया गया क्या उसे इंसाफ के लिए तब तक इंतजार करना होगा जब तक कि आला कमान सीम सहाब को दिल्ली से फ्री नहीं करती माईला सुरक्षा हमारे लिए प्रमुख रखता है लेकिन कॉंग्रेस के लिए कुर्सी सबसे ज़्यादा मात पकोंट है ट्वीट के जरीय हरसम रित्वार बादल की तरफ से निशाना साधा गया और नहीं का कि कॉंग्रेस पार्टी के लिए कुर्सी ज़्यादा जरूरी है जब कि शिरोमनी अकाली दल के लिए माईला सुरक्षा का मुद्धा रात्मिक्ता पर है विधायक सुखपाल सिंग खेरा, जगदेव कमालू और पीरमल सिंग ने पंजब विधानसभा की सदस्ता से इस्तीफा दिया कॉंग्रिस में शामिल होने के बाद तीनों नेताओं ने विधायक पद से इस्तीफा दे दिया बता दे कि सुखपाल खेरा समेट आम आदमी पार्टी के तीन बागी नेताओं ने कॉंग्रिस का दामन थाम लिया है सीम कैप्टन अमरिंदर सिंग ने तीनों को पार्टी में शामिल करवाया सुखपाल सिंग खेरा, जगदेब सिंग कमालू और पीरमल सिंग दहुला ने कॉंग्रिस का दामन थामा कॉंग्रिस में शामिल होने के बाद सुखपाल सिंग खेरा मीडिया से मुखातिब हुए और आम आदमी पार्टी और अकाली दल पर जमकर निशाना साथ हा आम आदमी पार्टी जड़ी अलेक्शना तो पहला तो सब नुचेते हैं दोजार सारा तो कटों का डेट सो बंदा बारला यूपी वगएरा दा दिल्लियों ले आके इते पंजाब वेच पठा आता से सबसेस्ट केरां आम आदमी पार्टी तो आंवधायक जगदेव कमलू खास हो गए है क्योंके कैप्टर नमरेंदर सिंग हो राँ दी हाजरी देवेचे कांगरस दा पला फड़ लेया मुखकार न की रहा की आमादमी पार्टी देनार नी भी नी जा कांगरस देनार प्रेम जादा सी आमादमी पार्टी ना नी भी नी क्योंके आमादमी पार्टी देवेचे सी जिदो उन्हें केजरी वाल जी ने मतलब मजी शी तो माफी मंग ली ता सी सारे वीदे वीवेचे का ने इस ते रोस की ता समेट पंजाब पर दान पक मानतमान जी ने इस्तीवा देता ते उस तो ब लाहा गया सानू किसे नों पुछा तक नीगा साथ अधा एक मुद्धा सी के शायद जिदे करके तुसी डवड़ा फैसला ले लिया पर उस पार्टी दे विचे गए हो जिदे ना च्छती दा अंकडा सी गा जिदे प्रती वी उलंबे सी गे सखपाल खेरा रोज बोल दे सी के बहुत ड़े ब्यान देन दे सी के कांगरसुन तुसी बहुत इल्च ना בא्ट चपन ड़ए और अज तक जिदे वंग्रस्टा दे वेचे करके अजा तक नीए कांग्रसुते अपने कांग्रस खलाफ होए थे तुसी कांग्रस चलेगे नहीं ता स्द्ध जैस का जहां पंजाब परदान दा जहां अलोपी दा कदे भी फोन नी आया पार्टी अब होर भी पंजाब को ले चार पंज ने होर बहुत सारे दालने सिर्फ कांगरसी क्यों असी पिछले दिनी खेरा साब ने आफदी पार्टी बनाई उन्हाने कोशिश कीती के पंजाब 14 है कि एक 000 उन्दे सारे अड़ाड उसाब द अड़ाड बचार साब नर्साब नहीं काड़ी का दिरिश की के और जहां चड़ते-चल जोनी करा के गए आखे किरा लं देव केंदे हले रस्मी अलान होना बाकी है रस्मी अलान दे मौकी दास बनादे अन्वी डहह ठीट चोप पेज़ दिती से थे ते वह आज मतलब राबत जी ने भी ओना सी ते पंजाब परदान सलीन जाकर जी ने भी ओना सी उन्हों कोई डिका ला गया क्योंकि कांगरस दियों थे हो हो है ते सानु कैप्टरन साभ ने बला लिया के सो अड़ी जड़ी में तो जड़ी मनजूरी ओ आ कट Stickut ले लिए Pोरे कर्द माफी नी होई है कि जड़ ये वाइदे सी के कई ता छेड़े भी निए ते पूरे नीमी कीते के था लुकाcue उत ताकि आव दे राच अनसाफ देना सी आज तक उदा अनसाफ जे हाई कोट चा मतलब रेट जड़ी ओं कैंसल हो जान दिया है ताओ उते हो खुशी मनों देना इदा मतलब यह भी गुरू दी बेयाद भी जे कोई जोशी नहीं फड़ा जान दा तासी खुशी मनाएगी इस करक आज पंजाब दे लोक है जेड़े सारी रुवेटी पार्टिंगा तो के होई नो ते असी कम कराउन वास्ते आव दे हलके दे जार कटू का शे मीन रहेगे छे मीन आजी किड़े कम होन की मैं होई है मेरे मेरे मैं पिछले वादा अनसाबाच पंसाथ सवाल लाई सी आव दे और सुखपाल सिंग खेरा के शामिल होने के बाद विधायक लखवीर सिंग लखा का बड़ा बयान सामने आया है कॉंग्रिस विधायक लखवीर सिंग लखा ने बयान दिया है कि आम आदमी पार्टी के कुछ विधायक और संपर्क में है और आने वाले दिनों में वो सब्सक्राइब काफी सुर्खियां बढ़ियां हुए यानी तपन जी आउनाले दिनाचे सारा खलासा आजू थोड़े सामने आजू कई वदाएक साथे संपरक्ष ने जो कॉंग्रिस पार्टी चौना चौना चौन सुपाल सिंग खेरा कि कॉंग्रिस में शामिल होने पर कि पंजाब में कॉंग्रिस आखरी साथ से गिन रखी है तो वह हरपाल चीमा ने का कि खेरा गिर्गिट की तरह रंग बदलते हैं आफ दोन को कि अपने वल्लोंतां ध्रया के अपने वल्लोंता ध्रया वड्डे का हर जांदा पर समुंदर देविच जाके और मर जांदा है गर्दन सिद्धी रखण दा मुलतार हैं विशर्माद आतां नीमी पाके भी सार जानदा एक चोन निशान तो मेले ने एक चोन निशान तो अब ठिंडे एंपीदी दो साल पहला सीट लड़ी एक चोन निशान वालनू चले गए लोपी हुंदे होए कांगरस ते बड़े अटैक कर दे सी की हुन रेत माफिया ठीक हो गया की ट्रांस्पोर्ट मा पंजाब के शिक्षा मंत्री विज्रेंदर सिंग्ला ने बताया कि पंजाब में बोड की बार्वी की परिक्षा रद करने पर अभी कोई फैसला नहीं लिया गया है शिक्षा मंत्री विज्रेंदर सिंग्ला ने का कि बार्वी के बाद हायर एजुकेशन के लिए एड्मिशन के लिए सी बीएसी क्या फैसला लेगी इसका हम इंतजार कर रहेंगी इसके बाद ही वो फैसला लेंगे और इसका एक दिन में फैस जल्दी तो जल्दी स्टेट दे एजुकेशन मिनिस्टिस ना दुबारा मीटिंग कॉल करन तांकि एक चंगा फैसला बच्चा नू किस तरह बार्वी देवेच परबोट करना है कि चंगा फैसला स्टेट से सेंटर मिलके लह सकन तांकि जड़े बच्चेयां दा पभिक है बार्वी की परिक्षाय रध होने के बाद हुई CBSC चात्रों की वर्च्वल मीटिंग में प्रधान मंत्री मोदी ने सर्प्राइज विजट किया पीम ने वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिए चात्रों और अभिभावकों की चिंता पर चर्चा की साथी पीम ने का कि पेप लिजुन भी रखा है कि अच्छा यह बता हुई आप तो दसमाइबा टॉपर थे तो पक्ता घर में तैयरी होगी बारा में टॉपर करेंगे अब एक्जामी चलीगी तो आपका तुफारा रूप देया कि सिर्वाई में बतारा था पेक्षाय लोगों कि पर मुझे अच्छ में ले लिया और मैh माहता हूँ, जो टोपर है यह जो मेनत करता है मेनत कभी बेकार नहीं जाती मो घ्यान हमेशा हुमारे सब रहता है प्रधानमंत्री नरींदर मोदी ने टोक्यो उलंपिक को लेकर समींखे बैठadores की पीएम्मोदी ने अथलेट्स को ट्रेनिंग करते रहने उलंपिक ओटा जीतने के लिए अंतराज़्ट्रे प्रतियकिताओं में भाग लेने और एथलेट्स के टीका करण पर बात की प्रधान मंत्री मोदी ने टोक्यो अलम्पिक के लिए सभी खिलाडियों को शुब काम ना आई दी टोक्यो अलम्पिक के लिए भारतिय टीम ने तयारियां तेज कर दी है और खेल मंत्री केरन डी जीजू की मौजूद्गी में ओफिशल किट भी लॉंच की गए आपको तादे कि कोरोना की बच्छर इसे साल दुजार इसमें टोक्यो अलम्पिक्स थागित हो गया था अब इसका आउजन तेईस अगस्त से आठ अगस्त अगस्त कोना तैयारी बहुत अच्छी है और आज पचास दिन काउंटडाउन है टोक्यो अलम्पिक्स के लिए अस्तर पर उलम्पिक्स को लेकर के खिलाडियों के लिए हमारा तैयारी क्या है इसका बहुत ब्यापक रूप से जो समीख्छा लिया यह बहुत बड़ी बात है तो हम लोग पर तैयारी कर रहे हैं हमारा दायत है के खेल और खिलाड़ी वो सबसे आगे है और उसको प्रातिमिकता हम देख करके काम करेंगे खबर सोनीपत से जहां दो पक्षों के बीच लड़ाई में बुज़ूर्ग की मौत हो गई बुज़ूर्ग के सिर पर कुलहाडी से हमला किया गया डंडों से पिटाई की गई आंधी में उपले उड़कर एक घर पर गिरने पर कहा सुनी दरसल हो गई सोनीपत के गाउं कालुपूर में बुज़ूर्ग की पीच पीच करत्या का मामला आया है सामने पेड़ित परिवार ने दो भाई हो समेथ बारहा लोगों पर आरूप लगाया फतेयबाद के टूहाना से जेजेपी विधायक देवींद्र सिंह बबली विवाद के बार चंडीगट पहुचे किसान नेता गुर्णाम चड़ूनी ने फिर से अपने बयान से पल्टी मार ली है पहले टुहाना विधायक देविंद्र बबली के विरोथ से इंकार किया था और जो लोग विरोथ कर रहे थे उनको सुर्खियां बाटोडने वाला पताया था लेकिन जीन्द में चड़ूनी ने कहा कि विधायक का विरोथ करेंगे उनकी शव यात्रा निकालेंगे और शिल्या रुकेंगे फिलाल एक छोटे से ब्रेक के लिए